य।, हलो स्थुधेंट्स, वेलकम तू दू दा अफिश्ल यूटूब चैनलाव ओरिजीन कोचींग। आज इसका हमारा टापिक है काइनेमेटिक्स का एक इंपॉर्टेन पार्ट रिलेतिव विलेसिटी। देखे, Relative Velocity, Kinematist का सबसे important question है, for competitive point आप ही हो, मैं इससे पहले की Relativity पर बात करूँ, आपको एक important information पहले देदू, कि आप जब भी किसी भी competitive exam कोई एपियर करेंगे, चाहे NEET हो, चाहे IATJ हो, चाहे KVPY हो, NTSC हो, even NDA हो, तो Relative Velocity से Related question हमेशा पूछता है, हर competitive exam में इसमें question फोकस होता है, तो आप इस concept को depth में जाके, बहुत अच्छे से आप इसको clear करिए, क्योंकि मैं कई बार अपने videos में आपको बताया, कि मेरे जो lecture है, वो two parts में है, पहले part के अपने सभी lecture में, में foundation course और border pattern पर आपको पढ़ाई कराता हूँ, that means concept clear कराता हूँ, और second part का हमारा जो वीडियो आपको मिलेगा, वो completely competitive पर based होगा, तो जब आप मेरे competitive पर based वीडियो आप देखेंगे, तो यह जो concept में clear करता हूँ, इसी के best पर आप उसको कर पाएंगे, that means first इसको prepare करना है, and after that, competitive pattern, क्योंकि physics में concept सबसे important है, तो now we start relative velocity, relative velocity, इससे पहले के मैं relative velocity पर बात करूँ, थोड़ी सी मैं चर्चा करूँगा relativity पर, what is relativity, देखें, relativity का principle, physics का बहुत famous principle है, जो अलबाट आइंस्टाइन ने दिया था principle of relativity, मैं उसको बहुत ज़्यादा details तो discuss नहीं करूँगा, लेकिन मैं कोशिस करूँगा, कि आपके brain में relativity मैं अच्छे से clear कर दूँ, देखें हमारे पूरे inverse में, जीतरे भी physical quantities हैं, उसमें time को छोड़के, other than time, all physical quantities are relative, बिना comparison के, हम किसी physical quantity को define नहीं कर सकते, हमको hardness इसलिए पता चलता है, क्योंकि हमको coldness पता होता है, हमको dark इसलिए पता होता है, क्योंकि हमको light पता होता है, आप कोई भी physical quantity ले लिजिए, आप comparison में उसको समझ पाते हैं, but time relative नहीं होता, मैं कभी relativity के topic पर आप से बात करूँगा, तो आपको detail में उस video में बताऊँगा, कि time relative क्यों नहीं है, यहाँ पर मैं आपको relativity बता, relativity मता होता है comparison, हम किसी भी चीज़ को बोलते हैं, इवन जब किसी चीज़ को खाते हैं, तो किसी को कड़वा बोलते हैं, इसलिए बोल पाते हैं, क्योंकि हम को मीठे का भी पता है, आप imagine करो एक बच्चे को पैदा होने से लेके, हमेशा आगे फार इवार, उसको आपको सिर्फ मीठा खिलाते रहो, वो यह नहीं जाने का क्योंकि दूसरा भी स्वार्द होता है, that means, मैं आपको पहले यह बताना चाहता हूँ, कि हर चीज relative है, time को छोड़ के, यहाँ पर हम पढ़ेंगे, relative velocity, velocity का relativity, देखिए हमने motion के definition में आपको बताया था, change of position of anybody, with respect to any stationary body, with respect to stationary body, आप imagine करिए हम अर्थ में बैठे हैं, और अर्थ अपने galaxy पर sun के राउन, इतने speed से motion कर रहा है, लेकिन हम में से किसी ने कभी अर्थ के motion को हिसास नहीं किया, हमको नहीं पता चलता, आप कार में 120-130 km per hour के speed के वीकल में बैठते हैं, तो आपको motion के हिसास होता है, आप डरने लगते ही speed ज़्यादा हो गई, आप सोचो, हम अर्थ में बैठे हैं, और अर्थ की क्या speed है, इतनी speed के हमको पता नहीं चलता, जो anytime हम galaxy में अर्थ के साथ में revolve कर रहे हैं, क्यों नहीं पता चलता, क्योंकि हमारे पास कोई relative body नहीं है, that means बिना relative body के, हम motion को या velocity को डिफ़टे, यह बहुत important topic है, यहाँ पर जो मैं आपको concept player करूँगा, जो mathematical tools बताऊँगा, आप उसको ध्यान से समझिए, सबसे पहले अपन देखते हैं, relative velocity का one dimension, first one dimension, one dimension relative velocity, यहाँ पर मैं इसको explain करने के लिए, two vehicles का, imagine करिये two car, two bike, two train, इसको मैं आपको example के रूप में लेकर आपको समझाऊँगा, suppose यह एक body है, और B, यह दूसरा कोई object है, कोई body है, suppose कोई vehicle है, आप imagine करिये, आप दो friend है, आप अपने उपर लेकर समझे, बहुत अच्छा समझ में आएगा, आप दो friend है, एक का घर यहाँ पर है, एक का घर suppose 100 meter बाद है, और आप लोग कहीं जाना चाहते हो, आप लोगों ने mobile में बात किया, यह आप निकल, और आप same time में दोनों अपने origin से निकल गए, और आपका destination भी decided है, कि हम लोग को यहाँ यहाँ जाना है, तो imagine करिये, एक friend यह है, एक friend यह है, और दोनों के बीच में कुछ distance है अलड़ी, एक position से वो नहीं निकल रहे हैं, अब क्या किया, इसने motion किया, suppose, after t time, after t time, यह यहाँ पहुँच गया, और इसने भी motion स्टार्ट किया है, और t time तरके भी motion किया, और suppose, यह यहाँ पहुँच गया, यह दोनों के position different है, suppose, इसका initial position है, x1-0, that means initial position, and after t time, its final position is x1-t, and the second body is x2-0, and after t time, its position is suppose, x2-t, clear, अब यह, यहाँ से start किया था, same time में start किया, t time तक motion किया, यहाँ पहुच गया, अब हम यहाँ जानना चाहते है, relative velocity of a, with respect to b, तो उसको हम represent करते हैं, vab, that means, vab को हम बोलते है, relative velocity, of a, with respect to b, यह आप ध्यान रखेंगे, इसको आपको ध्यान रखना है, यह vector quantity है, vab, vab मतलब पहले आया है, a बाद में b, that means, relative velocity of a, किसका relative velocity है यह, a का है, किसके respect में है, b के, यह आप ध्यान रखेंगे, कि हम a का relative velocity, b के respect में find करना चाहते हैं, और यह होता है, va, minus vb, मतलब हम जिसका relative velocity find करना चाहते हैं, उसमें, जिसके respect में find करना चाहते हैं, उसको minus करते हैं, अब दोनों का value put up कर देते हैं, that implies, vab, equal, vab का value क्या हो जाएगा, final position, minus, initial position, that means changing position upon time, minus x2t minus x2 0 upon t, यह जाएगा, first body कर दिस्फ़श्मेंगा पन ताएगा, here second body कर दिस्फ़श्मेंगा पन ताएगा, now simplify, assume it's t, then x1 t, minus x1 0, minus x2 t, minus के साथ multiply होके plus x2 not that equal अब यहाँ पर हम क्या करते है t position को एक pair बनाते है और initial position को एक pair बनाते है इन दोनों का इस तरह से हम उसको क्या लिख सकते है इसको लिख सकते हैं x1 t minus x2 t एक pair यह बनाया इन दोनों में से हमने minus common किया minus अब यह प्लस हो जाएगा x1 not minus x2 not upon time अब इसको ध्यान से समझिए कि यह वाला portion यह जो first part है यह क्या है यहाँ figure में आईए यह इसका final position है और इसका final position है और इनके बीच का जो difference है यह इनका जो बीच का difference है यह जो आप देख रहे हैं वही है x1 t minus x2 t that means इसका मतलब क्या हुआ after t time displacement between two bodies t time तक motion करने के बाद उनके बीच का suppose आप दोनों फ्रेंड t time तक motion किये फिर अपने अपने जगा में रुख गये फिर आप देखे कि वो कहा है वो कहा है अब उन दोनों की बीच का दो displacement है वो है first portion और ये क्या है आप देखिए ये है जब आपने motion start किया था तब का displacement कैसे यहाँ पर figure में देखी ये ये motion start करने के पहले का displacement वो 0 भी हो सकता है यदि आप same position से start करेंगे तो second part 0 हो जाएगा वो तो आप निमेर कास में रेखेंगे समझ में आएगा आपको ये हो जाएगा x1 0 minus x2 0 that means relative velocity आप है with respect to b is inward इसको क्या बोल सकते है displacement after t time minus initial displacement अब final displacement minus initial displacement इसको inward हम लिख सकते है final displacement minus initial displacement upon time is relative velocity of a with respect to b that means vab ये होता है relative velocity का फार्मूला अब देखें निमेर कास बनाने में ये situation आपको काम आएगा लेकिन यहाँ पर मैं इसको 5 special case आपको explain कर रहा हूँ कि जो 5 special case में case आपको explain करूंगा वो competitive exam में बहुत सारा question कवर करता है एक केस को आप detail में समझे और उसके concept को समझे इस तरह से ये हुआ one dimension relative velocity देखें one dimension relative velocity का मतलब क्या हुआ कि अभी दोनों particle one dimension मैंने बताएं कि आप एक direction में जा रहे हैं suppose two train अगल वगल के track में जा रही है आप road में दो लोग एक साज जा रहे हैं इस तरह का motion है clear now next is special cases देखें इसका जो special case में आपको explain करूँगा वो हर case बहुत important है completely में उसी से question आते हैं अब यहाँ पर मैं पूरे five case train का example लेकि आपको समझाऊँगा और आप imagine करेंगे कि हम train के respect में इसको समझ रहे हैं देखें मैं हमेशा आपने physics के class में discuss आपसे करता हूँ कि physics complete imagination का और classroom से बाहर observation का subject है यदि आप situation को practical life में experience करेंगे तो physics आपको बहुत interesting लगेगा कभी आपको इसको रटना नहीं पड़ेगा और आप इसमें इस्वाय करोगे और जब कोई भी आदमी किसी भी चीज में इस्वाय करने लगता है तो अपने आप लादना हो जाता है वो तो मैं कोशिश करता हूँ कि आप इसमें इस्वाय करिए आप उस situation को अपने brain में create कीजिए कि हम train में आते जाते हैं तो किसिश की सरा का situation हम को मिल्दा है Now first case is since VAB equal VA minus VB then special case now first case first case is suppose if va is greater than vb मतलब first body का velocity second body से क्या है greater है then obviously va b is positive ये value से बड़ा होगा तो क्या मिलेगा value positive मिलेगा तो जब relative velocity positive मिलता है तो होता क्या है देखिए relative velocity positive मिलने का मतलब है जैसे मेरे सामने कोई vehicle है और मैं हूँ अपना relative velocity मैं उसका respect में निकालना चाहता हूँ दो कार में हम जा रहे हैं और मेरा velocity that means भी है आप imagine करें कि भी है मेरा velocity है तो मैं naturally उस कार को क्या करूँगा overtake करूँगा एक बार में उसको overtake करके आगे निकल जाओँगा तो इसमें क्या होता है once overtaking एक बार उसको overtake करेगा और उनके बीच के जो displacement after overtaking after overtaking displacement will be increases मतलब क्या हुआ आप practical imagine करें आप किसी vehicle से जा रहे हैं आपके सामने एक vehicle है आपका vehicle के speed उसके vehicle से जादा है आप क्या करते हो और तक करते हो overtake कर उसको आगे निकल जाते हो उसके बाद आप बहुत आगे निकल जाते हो पिछड़ते जाता है that means उन दोनों के बीच का जो distance से क्या होते जाता है increase होते जाता है question इसमें कैसे आता है कि if relative velocity is positive then what is the sense of positive relative velocity that means body once overtake and after overtaking its distance will be increases clear now second case is if va is less than vb naturally if va is less than vb then relative velocity vab is negative value negative हो गया suppose मेरे सामने का विकल मेरे से ज़्यादा speed में जा रहा है तो क्या मैं उसको overtake कर सकूंगा मैं ही कर सकूंगा है न तो क्या हो जाएगा never overtaking इसमें overtaking नहीं होता और overtaking तो नहीं हो पाता लेकिन इनके बीच का डिस्टेंस है क्या होता है वो decrease होते रहता है clear तेहाँ पर distance क्या होता है decrease overtake नहीं होगा लेकिन बीच का distance क्या होता है gradually decrease होते जाता है third condition is now third case is if V A equal to V B यह बहुत important case है V A equal to V B then देखिए दोनों velocity का speed same हो जाए तो क्या होगा cancel out होके V A B क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा that means relative velocity of body A is 0 यह बहुत important case है देखिए आप motion में हैं ऐसा नहीं क्या आप rest में हैं लेकिन फिर भी आपका relative velocity 0 है एक इस तरह की बात होती है कि suppose आप train में जा रहे है और आपके बगल में एक और की दूसरे track पर एक और train जा रहे है कभी-कभी आपने देखा होगा कि बगल की train भी कुछ देर तक हमारे train के speed से चलने लगती है तब हम क्या देखते है उस train को देखते है तो लगती है वो train खड़ी है rest में है या खुद को देखे उसका respect में लगता है हम खड़े है लेकिन side में आप tree को electric pole को देखे तो लगता है कि आप speed से चलने है उस window में कोई आदमी बैठा हो आप यहां बैठें आप देखोगे कि आप एक दुनों के seat में बने रहते है या एक practical example आपको देता हूँ जो आप अपने daily life में करते है जो कि आपको नहीं करना चाहिए क्या करते हो आप लोग class से निकलते हो मैं बहुत बार रोड में आप लोग को देखता हूँ class से निकले यह मैं कई बार आपको class में बोला भी हूँ कि जैसे आप बहार रोड में निकलते हो तीन चार फ्रेंड रोड को पूरा cover करके अगल बगल चलते रहते हो और एक दूसरे से बात करते रहते हो सारी आप motion में हो बट अपने बगल के फ्रेंड के रेसेट में क्या हो आप? rest में हो side में और साफ हैं और कुछ Scar बार अबज़क्ट हैं प्र डिस्टेंस चेंग हो रहा है बट बगल बाले फ्रेंड के रेसेट में आपका distance यह रहता है तो यह जो relative velocity है वो क्या होता है if two body the velocity of two bodies are equal and direction is same then its relative velocity is 0 मतलब एद गुशे एक respect में का होते हैं वो rest में होते हैं clear third case sorry fourth case fourth important case is if va is 0 va is 0 suppose यह 0 है that means आप rest में हो लेकिस जिस body के respect में आपको अपना relative velocity चाहिए वो motion में है तो vab क्या हो जाएगा vab equal to minus vb क्योंकि यह 0 हो गया अब यह क्या किसा देखो यह case भी मैं आपको एक practical example से बताऊँ आपने बहुत बार यह आप जरुब किया होगा कि जब आप किसी train पर किसी railway platform में आप खड़े होते हैं आपकी train खड़ी होती है bugle में भी एक train वो भी खड़ी है लेकिन आपने देखा हो कि जैसे यह bugle की train motion start करता है तो हमको क्या लगने लगता है कि हमारी train चलने लगी कई मार तो हम लोग इतना ज्यादा confuse हो जाते हैं कि हमारा हमारे सांथ का कोई person हमारा को relative योदी train से नीचे उतर वास हम उतका वाज नहीं लगते हैं चलो चलो train शूट रही लेकिन बगल देखते हैं हमारी train खड़ी है that means ऐसा क्यों हुआ आप तो rest में हो लेकिन आपका relative velocity 0 नहीं है उसका relative velocity आपके side वाले train के according होगा और यहाँ minus sign क्या सो करता है minus sign सो करता है कि direction opposite है माने आपने देखा होगा कि suppose यह दो train यहाँ platform में खड़ी है और यह train यहीं आगे बढ़ने लगी तो इसमें बैठे आदमी को लगता है मारी train पीछे जा रही है और यह train यह जाए लगी इसको लगता है मैं opposite जा रहा हूँ यह है fourth case कि rest particle भी किसी moving particle के respect पर अपने position को change करता है that means relative velocity का main concept यह है कि आपके position में change होना चाहिए भले है आप rest में हो लिकिन यह दि किसी moving body के respect में अभी कि आप अपना motion बताना चाहते है कि आप motion में हो क्यों कि उसके respect में तो आप अपना position change कर रहे हो plate farm के respect में आप rest में हो लेकिन बगल के moving train के respect में आप कि इसमें हो motion में हो क्योंकि plate farm के respect में आप अपना position change नहीं कर रहे है लेकिन बगल में जो train चल रहे है का respect में आपको position को change हो रहा है clear तिये कहलाता है fourth case and fifth number case is very important if VA equal to VB that means यह तो हो गया ना VA equal to VB हो गया यह minus VB कर लिया इसको में opposite direction में VA equal to minus VB our direction is opposite VB equal to minus VB ऐसा भी कह सकते हैं इस case में आप ले लो ऐसा कि VB का जो direction है वो negative VB हो गया मतलब उसने अपने direction को change कर दिया यहां पर तो क्या हो जाएगा VAB equal to देखे देन VAB equal to VA minus VB that means VA plus VB इस case में दोनों का velocity add हो जाता है यह इसमें मैं आपको train का example दूँ तो आपने देखा होगा कि जब इस तरह से हम suppose इस train में जा रहे हैं और यह train हमको सामने से से cross करती है तो आप window के पास बैठे हैं बगल की train जब opposite direction में cross करती है तो आपको क्या लगता होगा कि जितने देड़ तक वो train हमारे बगल में चलती है लगता हमारे speed increase हो गए speed बढ़ गए लगता है कि बहुत fast हो गए train लेकिन जैसे हो train निकलती है तो हमको लगता है फिर हम अपने natural speed में आ गए ऐसा क्यों होता है क्योंकि दोनों का velocity एड़ होयाता है पर दमपल सपोज ये आपकी train है भी ए इसका speed है सपोज 50 km पर अवर और side में ये train ये है भी भी जो आपको cross करेगी उसका speed है सपोज 60 km पर अवर तो जब ये train आपको बगल से cross करेगी तो आपका relative velocity क्या होयाएगा sum of the velocity होयाएगा that means 50 plus 60 that equal 110 km पर अवर होयाएगा मतलब जब वो train आपको बगल से cross करती है तब भले है आपके train के speed 50 km पर अवर है लेकिन आपको एहसास किसका होता है 110 का होता है इसलिए आपको उस समय ऐसा लगता है किसी tree के respect में ऐसे बहुत सारे situation पर इसमें बहुत सारे numerical cover होते हैं मेरा suggestion है कि सबसे पहले आप अपना concept अच्छे से clear कीजिए उसके बाद आप अपने book से से इसके कुछ निवेल कस प्रावलों सालो करिए और next आप अपने मेरे complete एक जामाले वीडियो पर इसका आप अच्छे से cover कर सकते हैं clear next topic is two dimension अभी हमने पढ़ा one dimension अब हम पढ़ेंगे two dimension relative velocity two dimension में क्या होगा देखिए अभी one dimension में दोनो पर्टिकल दोनो ट्रेन अगल बगल के ट्रेन में एक साथ एक ही direction में जा रहे थे लेकिन two dimension में आप imagine कीजिए कि किसी junction में आप बैठे हैं और आपकी train खड़ी है बगल में दूसरी train खड़ी है लेकिन बगल वाली train को आप वाले route में ही नहीं जाना है उसको किसी other route में जाना है आपकी train इधर और दूसरी train इधर जा रही है इस तरह का situation that means यहाँ पर आप देखिए यह suppose एक body का velocity का direction यह है भी है और दूसरे का direction है suppose यह भी भी इनके बीच के एंगल है suppose theta अब इस situation में आपको relative velocity निकालना है यह two dimension क्यों हुगा sorry यह heading है हमारा two dimension two dimension देखें यहाँ पर two dimension है एक का velocity का direction इधार है दूसरा इधार है दोनों different direction में जा रहे है तो दोनों के 20 के angle क्या है theta है इसके लिए हम क्या करते हैं सबसे पहले construction करते हैं वी एक है अपोजी direction में हम minus वी यह लेते हैं यह हो गया इसका negative direction मतलब negative vector इसके बाद हम इसमें यह जो direction है यह resultant है that means वी ए दी है relative velocity of a with respect to b कि अब इसको हम क्या करेंगे एक parallelogram construction कर देते हैं इस तरह से यहां से नहीं यहां से अपन parallel इसके लिए आते हैं hypotenuse में clear एस्वारी diagonal यह हमने एक parallelogram construction किया यह reading से मैं जो बनाया एक parallelogram है अब वी यह भी है यह minus वी यह है अब इनके बीच का जो angle होगा that means यह angle total angle 180 होता है इसमें theta minus कर देंगे तो कितना हो जाएगा है pi minus theta clear अब यहां पर हम निकालेंगे resultant velocity of VAB इस तरह से तो क्या हो जाएगा देखें VAB VAB क्या है यहां पर इस parallelogram का क्या है diagonal है और आपको मैंने basic mathematical tools के अपने vector वाले वीडियो में बताया था कि resultant velocity जो होता है R वो होता है root of A square plus B square plus 2 AB कास theta जब भी मैं mathematical tools यूज़ करता हूँ अपनी starting में chapter में तो अपने सभी student को एक बाद जरूर याद दिलाता हूँ कि मेरे जो five video है basic mathematical tools पर उसको आप सबसे पहले proper prepare कीजिए otherwise आपको फिजिस पढ़ने में जैसे यह formula जितने students को आप जितने लोग भी मुझे पढ़ रहे हैं उसमें जिनको यह formula याद है learn है वो इस बात को बहुत immediate समझ जाएंगे लेकिन जिनको वो learn नहीं है उनको समझ में आने में problem होगा इसलिए मेरा आपको एक suggestion है कि आप सबसे पहले suppose यहाँ पर आपको problem आता है तो immediate आप इस topic को complete करने के बाद मेरे five video में एक video में मैंने vector algebra पढ़ाया है calculus पढ़ाया है dignity पढ़ाया है coordinates geometry ने graph पढ़ाया है binemal सरम पढ़ाया है वो एक unique collection है मेरा आप सबसे पहले जाकर वहाँ पर फिर अपने mathematical उसको strong करिए otherwise फिजी साबको हमेशा difficult लगता रहेगा तो यह resultant का formula है इस formula को हम यहाँ पर apply करें तो देखिए यह R का value VA भी है और एक vector है VA भी एक vector है VA यहाँ minus sign है वहाँ पर square है तो plus हो जाएगा इससे में उसको directly लिक रहा हूँ तो यह हो जाएगा VA square plus VB square plus 2 VA into VB into cos यहाँ पर देखिए cos क्या हैगा पाई minus theta यह मैं erase कर देता हूँ अब cos pi minus theta यह आपको याद रखे हैं तेक बल्लिंक देता हूँ और R equal to root आप वैसे आपको यह learn हो जाना चाहिए यहाँ कोशिश करिए कि tools आपको strong रहे that equal अब फिर एक use होगा देखो VA square plus VB square cos 180 minus theta यह ही मैंने 54 फर्माटिगना में टीम पढ़ाया यह होता है minus cos theta हो जाएका minus 2 VA VB cos theta यह होता है resultant velocity that means relative velocity निकालने का फर्मूला and next is direction यदि हम इसका direction निकालना चाहिए direction of resultant तो फिर मैं आपको याद दिला दूँ कि हमने direction के लिए क्या फर्मूला पढ़ा था 10 alpha equal to B sin theta upon A plus B cos theta यह होता है उस फर्मूलाग यहाँ पर use करें तो B का value क्या है यहाँ पर VB है तो हो जाएगा 10 alpha equal VB sin हमारे article में एंगल theta होता था लेकिन यहाँ पर कितना है pi minus theta ते हो जाएगा pi minus theta upon VA plus VB cos pi minus theta that equal VB sin 180 minus theta is sin theta ते हो जाएगा sin theta upon A VA और यह minus होता है तो minus VB cos theta यह हो जाएगा 10 alpha जाता है that means यह हमारे numerical में two-dimension का situation हो जैसे इस तरह के बहुत सारा question है एक बहुत सारा question हो जाता है उसका एक particle इधर जाता है तो third particle का direction निकालो third particle के बहुत numerical से बहुत सारी निमेरकल से यह दि आपका concept clear है तो मेरा दावा है कि आपको numerical में problem नहीं आएगा physics में numerical में problem आने का सिर्फ दो region पहला आपका concept clear नहीं है और दूसरा सबसे बड़ा region है कि आपको formula learn नहीं है यदि आप concept clear कर लो यह बात मैं बार बार इसले बोलता हूँ कि maximum student numerical से भागते हैं आप numerical से भागोंगे आप competitive नहीं निकाल पाओगे इसलिए सबसे पहले आप concept clear करिये और concept clear करने कि मजब final equation आते हैं वो formula आप learn न करिये clear यह हो गया two dimension अब two dimension में मैं कुछ special case आपको पढ़ा दूँ जो बहुत जादे important है एक special case है river and boat problem and the second is rent and umbrella problem यहाँ पर river और boat को example में लेके हम उसको clear करेंगे then now next topic is example of the two dimension motion अब जो मैं बता रहा हूँ वो two dimension motion के two dimension relative motion के example है first is river boat problem river and boat problem river and boat पर best बहुत सारे problem है तो हम पहले situation को समझें इसके two conditions है first is shortest distance and second is दुनों को comparative बता रहा हूं है shortest time इसका मतलब क्या है अभी आगे explain करता हूं आप imagine करिए यह कोई river है यह river के two sides है इस तरह से यह river है और इस river में water current flow है इसका vr, आर्फा river vr is the velocity of river river means water यहां से just opposite position में जाना चाहता है यह उसका a position है और भी उसका just opposite position है उसका destination है कि वो यहां जाना चाहता है clear तो यहां पर जाने के लिए वो अपने boat को start इधर करेगा आप सोचिए यहां से वो boat लेके आप swimming करके कुछ भी करके river के उस पर जाना चाहता है तो अपने boat को यहां से यहां ले जाने के लिए वो starting का direction क्या लेगा इसके पास three option है मैं आपको दे रहा हूँ पहले समझाने से पहले इधर जाए first कि सीधा चले जाए second या third किस direction को twice करें तो exact B में पहुंचेगा आप फर सोचिए naturally आप में से कई student के दिमार्ग में क्या आ रहा होगा किसर second से जाना चाहिए तब तो यहाँ जाएगा third तो सायद कोईली सोच रहा होगा क्योंकि river का direction है कुछ लोग सोच रहा होगे first तो आपको clear कर दूँ आपने एक film देखी होगी Mohan Jorner करके film देखा होगा उसमें Ritik Roshan को उस side जाना होता है river के या bridge बनाना होता है उसमें तो यदि आपने फिल्म देखी होगी कि फिल्मों से हमको बहुँ सारे situation imagine होते है तो वहाँ पर आपने देखा होगा याद आ रहा गया आपने किसी कियाद आ रहा होगा तो किधर जाता है वो यह जो मैं first लेखा हूँ उस direction में क्यों ऐसा करता है क्योंकि जब वो इस direction में जाएगा तो river का जो flow है वो उसको ढखेलते कर ढखेलते push करते करते यहाँ पहुँचाएगा यदि वो starting इस direction में ले तो river तो उसको इस side में ले जाएगा अब थर तो possible ही नहीं है ठीक है तो यहाँ पर आप देखे होंगे आप देख रहे हैं कि हमको first direction में जाना चाहिए that means यह direction उसको twice करना चाहिए कौन सा यह तो both main इस direction में that means vm हमने उसको imagine किया इस direction में जाता है और finally उसका जो resultant direction होगा वो होगा v suppose वो अपने vertical से theta angle बना के जाता है तो यहाँ पर three direct formula हमको समझना है first direction के लिए direction के लिए हम यहाँ पर निकालते है sin theta sin theta equal to क्या हो जाएगा perpendicular upon hypotenuse तो perpendicular is vr and hypotenuse is vm first second form relative velocity तो यहाँ पर v देखे क्या है perpendicular है तो यह hypotenuse है base है तो होगा hypotenuse का square minus vr square by python and the third is time taken कि कितने देर में उसर पहुचेगा तो suppose river का जो width है वो s है तो time equal to displacement upon velocity होगा तो होगा s upon v यहाँ पर v हम resultant velocity को put up करेंगे तो time taken three questions से बनता है इस तरह के situation में आपको कोई numerical दे देगा और three questions उसमें आपको पूचा जा सकता है कि आप पहला कि board में इनको vertical से कितना degree ले जाके उसको अपने board को ले जाना थी कई बार numerical में क्या बोलता है कई बार बहुस numerical में आप देखना कि with respect to current बोलता है मतब यह जो direction है इस direction के respect में वो बोलता है इस direction के respect में बोलेगा हम तो यह निकाल लिए तो क्या करेंगे उसमें 90 आप plus कर देना with respect to vertical theta निकलेगा लेकिन with respect to current आप the river बोले तो यह जो 90 degree है आप क्या करेंगे उसमें add कर देंगे तो question में थ्यान रखेंगे कि कि किसके respect में direction पूच रहे with respect to vertical direction तो theta आपका निकल गया और otherwise आप क्या करेंगे 90 degree है कर देंगे next is shortest time shortest time का मतलब क्या होता है देखें shortest time में यह river है अब उसको यहां से suppose उसको इस position से उस side में जाना है लेकिन अब उसके लिए position important नहीं है time कम लगे उसको यह तो started distance था उसका time कम लगे तो क्या करेगा आप समझ गया होंगे naturally वो इस direction में यह है वो क्या है perpendicular direction में starting लेगा और finally river के motion के काराण क्या होगा वो यहां पहुँचेगा लेकिन जल्दी पहुँचेगा क्यों क्यों जल्दी पहुँचेगा क्योंकि river भी क्या करेगा उसको push करेगा उधर आगे जाने के लिए generally हम ऐसे ही करते हैं कभी भी आप river वोगर बोट से पार करें तो पता चला ऐसा ले आता है फिर river के केवल क्या करता है जो बोट चलाने वाला है बोट में हो क्या करता है क्यों इसको direction देता है बहुत जल्दी उसाइड में पहुच जाता है तो suppose यह यहाँ पर theta है तो three formula यहाँ पर यहाँ पर आप निकालेंगे 10 theta 10 theta equal to perpendicular upon base तो हो जाएगा vr upon vm next is v resultant velocity यह है जो already hypotenious है तो क्या हो जाएगा vm square plus vr square and the t is यहाँ पर यह condition आप देखे दोनों में confusion बहुत है यहाँ sin theta के help से vr upon vm है वहाँ पर 10 theta से यहाँ पर resultant velocity है उसमें minus है उसमें plus है तो comparative आप इसको पढ़ेंगे कि shortest distance है कि shortest time है numerical में साफ साफ लिखा रहता है कि swimmer को या boatman को उस साइड shortest path को follow करना है कि shortest time को follow करना है जैसा question में दिया रहेगा उसके हिसाब से आप इसको follow करेंगे clear and the next problem is when umbrella problem यह भी बहुत मज़ेदार है देखिए आप ध्यान दिजिए कि कभी बारिस होते रहती है और आप umbrella use करते हैं तो बारिस से बचने के लिए आप umbrella को different different direction में turn करते हैं कभी आप vertical लखे रहते हैं कभी आप left turn कर देते हैं कभी turn सामने चाहिए इस तरह से करते हैं तो किस बेस पर करते हैं आप rain के direction के बेस पर करते हैं clear second is rain umbrella problem rain umbrella problem means relative velocity between rain and umbrella आपने अपने daily life में ये देखा होगा कि जब बारिस के दिनों में हम umbrella use करते हैं तो किस तरह से करते हैं umbrella का position को हम change करते रहते हैं according to velocity of rain यहाँ पर हम को यही समझना है कि rain और umbrella के बीच में जो relative velocity होता है वो किस तरह से होता है देखिए तो यहाँ पर यह suppose यह rain का direction है vr vr rain का direction है और यहाँ पर कोई man कोई आदमी यहाँ पर ऐसा vertical अपना umbrella लेके खड़ा है suppose अब वो motion करना चाहता है इस direction में vm velocity से तो क्या करेगा वो अपने umbrella को यहाँ पर theta degree bend करेगा इस तरीके से bend करेगा यह suppose umbrella का condition है बारी से बजने के लिए अपने theta उसको bend करेगा और यह उस resultant direction होई आएगा that is suppose भी resultant velocity between rain and umbrella अब यहाँ पर हम जा करते हैं एक perpendicular draw करके एक right angle triangle बना लेते हैं यह theta angle है तो vertically opposite है यह भी theta होगा vm इसके parallel है यह भी vm होगा और यह तो already vr है अब इस right angle triangle में देखो यहाँ से यह हम 10 theta निकाल ले हैं तो 10 theta equal to क्या होगा perpendicular अपन बेस तो perpendicular is vm and base is vr और 10 theta से यह vm अपन वीर अभी आपने इसका previous topic दो देखा होगा उसमें हमने river board problem पढ़ाया वहाँ पर भी em और r किसी में sign किसी में 10 और यहाँ पर आप देख रहे हो वहाँ पर vr upon vm होता है अब रिला में ऐसा होता है तो आप इसमें confusion मत होई है यह बहुत important topic है इसका proper concept आप समझ के use करिए देखिए यहाँ पर मैं एक example बताता हम इसका suppose किसी numerical problem में main का velocity 10 meter per second दिया हुआ है suppose कोई आदमी 10 meter per second से motion कर रहा है umbrella पकड़ के और rain का जो velocity है वह भी 10 meter per second है अब यहाँ पर question है कि उससे बारिज से बचने के लिए अपने umbrella को कितना degree bend करना है तो आप क्या करिए यह दोनों value यहाँ पर put up कर दिजे तो therefore क्या हो जाएगा 10 theta equal to vm upon vr vm upon vr vm का value कितना 10 upon 10 दोनों cancel out हो आएगा that means 10 theta equal to 1 therefore theta is 45 degree यहाँ पर theta क्या 45 degree हो जाएगा करने का मतला क्या हुआ कि umbrella को 45 degree से bend करने पर हम इस situation में बारे से बशेंगे तो यह relative velocity का एक बहुत important केस है इसे new calculus problem बहुत सारे cover होते है computer exam में इसे question आता है तो dear students आज के topic में basically मैंने relative velocity पर ही यह वीडियो बनाया relative velocity मैं एक बार आपको फिर याद दिलाता हूँ कि यह बहुत जादा important topic है kinematics का competitive point of view से बहुत important topic है आपके सारे competitive exam में चाहे उनीट हो, चाहे IIT हो, KBPY हो NTSC हो, NDA हो physics पर best जितने भी exam होते हैं उसमें relative velocity से best question पूछा जाता है तो आप इसके concept बहुत अच्छे से तयार करिए और मेरा suggestion, दो suggestion जो मैं हमेशा आपको देते रहता हूँ पहला आप basic mathematical tools सिस्टांग करिए second हर lecture के बाद आप इस पर best numerical problem साल करिए ओके, thank you